नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी का ITI Exam में। साथियों, आज बात करने वाला हूँ आईटीआई के जो प्रैक्टिकल होने वाले हैं उसके बारे में चर्चा करने वाला हूँ। काफ़ी सारे छात्र practical exam को लेकर परेशान हैं कि आखिरकार ये practical exam होते कैसे हैं, क्या इनका प्रोसेस होता है, कितने नंबर के होते हैं। practical exam ये चीज़ के साथ साथ मैं आपको एक दो चीज़ और बताऊंगा। जितने भी आपके डाउट है कि ऑनलाइन होता है कि ऑफलाइन होता है, सेंटर कहाँ पर लगता है, कितने नंबर का पेपर होता है, कितने सवाल पूछे जाते हैं, कितने दिन तक आपके प्रैक्टिकल चलते हैं, क्या प्रैक्टिकल में कोई हेल्प मिलती है या फिर नहीं मिलती, और भी इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें हैं, प्रैक्टिकल में पासिंग नंबर कितने चाहिए, और, और भी बहुत सारे डाउट्स हैं आपके, मैं क्लियर करने वाला हूं इस एग्जामिनेशन को लेकर के। बात करता हूं कि जो practical exam होते हैं वो कितने चरण में आपके होते हैं। देखो, जब आप लोग practical exam देने के लिए जाते हो तो डियर आपका जो है, आपने टाइम टेबल भी देख लिया होगा। किसी स्टूडेंट के जो फर्स्ट ईयर वाले छात्र हैं उनके तीन दिन दिखा रहा है प्रैक्टिकल के, जो सेकंड ईयर वाले उनके दो दिन प्रैक्टिकल होंगे, लेकिन आखिरकार ये होते हैं तीन चरण में। ठीक है, मैं सीबीटी एग्जाम की बात नहीं कर रहा, उस पर मैं पहले ही बात कर चुका हूं। मैं पहले प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की अभी बात कर रहा हूं और इसके अलावा मैं सीबीटी एग्जाम की बात नहीं करूंगा, फिलहाल मैं प्रैक्टिकल तक ही रुकूंगा। ठीक है, क्योंकि सीबीटी एग्जामिनेशन को लेकर के मैंने पहले ही एक वीडियो क्रिएट कर दिया, वो देख लेना। इस वीडियो में सिर्फ प्रैक्टिकल के बारे में बात करूंगा। प्रैक्टिकल जो एग्जामिनेशन होते हैं दोस्त, वो होते हैं आपके तीन चरणों में। ठीक है, तीन टाइप के, तीन प्रकार से होते हैं। कहने का मतलब है कि इसके तीन टाइप होते हैं एग्जामिनेशन के। नंबर वन पे एक जो आपका जो पहले दिन जब आप लोग परीक्षा देने जाओगे, मैंने बताया कि तीन चरणों में आपकी परीक्षा होगी। है पहले दिन जो आपकी होगी वो होगी लिखित परीक्षा। क्या होगी डियर? लिखित परीक्षा होती है इस प्रकार से। अब आप बोल रहे हो कि सर लिखित होगी, जी बिल्कुल। यहां पर आपको कॉपी दे दी जाती है और उस वहां पर आपको एक पेपर दिया जाता है। ठीक है, प्रॉपर जैसे आपने दसवीं ग्यारहवीं के एग्जाम दिए होंगे ना, उसी प्रकार से उस कॉपी में आपको लिखना होता है। ठीक है, जो भी सवाल आपसे पूछा जाएगा उसके बारे में आपको लिखना होता है उस कॉपी में। ठीक है, इस प्रकार से आपको बैठाया जाता है सीक्वेंस वाइज। ठीक है, दूसरे नंबर का जो पॉइंट आता है वो होता है आपका क्या, जॉब का। ठीक है, आपको क्या करवाया जाता है जी, आपसे जॉब बनवाई जाती है। क्या आपसे जॉब बनवाई जाती है? जॉब का मतलब सपोज करो आप किसी इलेक्ट्रिशियन ट्रेड से हो तो इलेक्ट्रिशियन में आपको दे देगा कि भाई साहब ये सर्किट बनाना है आपको। ठीक है, अब वो सर्किट आपको बनाना है। अब ऐसा नहीं है कि आपको वहीं कहीं भी बनाना, वो आपको दे देंगे। आप मतलब मान लीजिए आज आपकी लिखित परीक्षा होगी तो आपसे बोल देंगे कि भाई आपको कल ये सर्किट बना करके लाना है। ठीक है, आप चाहे तो आईटी में बना सकते हो, बाहर से भी बनाकर ला सकते हो। ऐसा नहीं कि आपको बिल्कुल आईटी में ही बनाना होगा, लेकिन आपको बनाकर लाना होता है। ठीक है, जो आपका सर्किट हो, या फिर जैसे आप फिटर ट्रेड से हो तो आपको जॉब बनानी पड़ती है। ठीक है, अब ऐसा तो नहीं कि एकदम से आप जॉब बना दोगे, इस रीजन से आपको दो या फिर तीन दिन का समय दिया जाता है practical exam में। ठीक है, इसलिए आपको दो तीन दिन का समय मिलता है। या तो आपको दो दिन मिलेंगे या फिर तीन दिन मिलेंगे। ठीक है, इतने दिनों में आ, कम से कम दो, अधिक से अधिक तीन दिन लगते हैं आपके प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन को।
जॉब मान लीजिए आपने बना दी, ठीक है, मान लीजिए आपने कोई जॉब वगैरह बना दी जो भी आपको दी जाएगी वहां पर, उसके बाद उसी जॉब को रिलेटेड जो आपके आपने जो पेपर दिया है, आपने जो जॉब बनाई है, उसी को लेकर के आपके सवाल पूछे जाते हैं, वाइवा जिसको बोलते हैं डियर, ठीक है। तीसरे नंबर पे आएगा आपका वाइवा, ठीक है। वाइवा, वाइवा में ऐसा होता है कि टीचर्स आपसे कुछ सवाल पूछते हैं, जैसे यहाँ पर टीचर बैठे और यहाँ पर स्टूडेंट बैठे हैं। मान लीजिए आपने क्या कर लिया, लिखित परीक्षा भी दे दी, आपने जॉब भी क्रिएट करके दे दी, वहां पर जमा कर दी। उसके बाद आपका होगा वाइवा, आपसे कुछ सवाल पूछे जाते हैं, जैसे आपका इंटरव्यू होता है ना, इसी प्रकार से, ठीक है। आपसे सवाल पूछे जाते हैं कि भाई साहब आपने जो जॉब बनाई है उसकी लेंथ कितनी है, कैसे आपने ये क्रिएट किया है, आपने जो सर्किट बनाया है उसमें क्या कौन कौन से इंस्ट्रूमेंट लगे हैं, या फिर आईटीआई को लेकर के आपके ट्रेड को लेकर के कुछ महत्वपूर्ण सवाल वहां पर वो पूछता है आपको आपकी जो वाइवा एग्जामिनेशन में, ठीक है। तो तीन चरण में आपका जो एग्जाम है ये कंप्लीट होता है, किसका, प्रैक्टिकल का, ठीक है। तीन दिन आपको जाना होता है। सेकंड ईयर में अधिकतर देखा जाता है कि दो दिन में समाप्त हो जाता है, यानी कि पहले दिन आपकी लिखित परीक्षा होती है और दूसरे दिन आपको जॉब और आपको वाइवा दोनों इकट्ठा हो जाता है, ठीक है। तो दो दिन भी लगते हैं, तीन दिन भी लगते हैं, उसका बात को मैटर नहीं करता, मैंने आपको क्लियरली बता दिया, ठीक है। अब बात करते हैं, ये तो मैंने बता दिया कि किस प्रकार से आपका प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन होगा। अब जो अगले पॉइंट आते हैं वो आते हैं ये वाले टॉपिक। आप कहोगे सर इनके बारे में जानकारी दीजिए, तो सुनो मेरी बात को। सबसे पहले आप मुद्दा आता है कि आपका जो practical exam है ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन। तो इतना तो आप समझ चुके हो अब कि ऑनलाइन होगा कि ऑफलाइन। अभी तो बताया कि इसमें लिखित होता है, तो कहने का मतलब है कि जो आपका पेपर होगा डियर वो ऑफलाइन होगा। क्या होगा? ऑफलाइन कराया जाता है। ऑफलाइन का मतलब आपको लिखना होता है। सीबीटी जो एग्जाम होता है, जो आपका पेपर होता है वो कंप्यूटर पे होता है, ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकल जो एग्जाम होता है वो ऑफलाइन कराया जाता है। सर सेंटर कहां पर लगता है? क्या हमारी आईटीआई में सेंटर लगेगा क्या? तो देखो सुनो मेरी बात को, ऐसा नहीं है कि आपको 100% आपका आईटीआई ही में ही आपका सेंटर लगे ना, ऐसा नहीं होता। कभी कभी ऐसा होता है, मान लीजिए आपकी आईटीआई में वो प्रॉपर इंस्ट्रूमेंट नहीं है, वो प्रॉपर चीजें नहीं है आपकी आईटीआई में, तो वो क्या करते हैं, या तो आप सेंटर जो होता है वो गवर्नमेंट आईटीआई में लगा देते हैं, मान लीजिए आपकी प्राइवेट आईटीआई है, ठीक है, अधिकतर जो सेंटर होता है वो तो होता है होम सेंटर, ठीक है। कहने का मतलब है कि आपका जो सेंटर लगता है वो अधिकतर कहां पर होता है, आपकी आईटीआई में ही होता है, अधिकतर देखा जाता है। लेकिन हो सकता है आपके आईटीआई में प्रॉपर चीजें ना हो, इस रीजन से या तो वो आपकी जो पड़ोस की आईटीआई होती है, है ना, उसमें भी आपका सेंटर लगा देते हैं, या फिर जो आपके जिले की सरकारी आईटीआई, गवर्नमेंट आईटीआई, वहां पर भी आपका सेंटर लगा देते हैं, ठीक है। तो ये आपको क्लियर हो गया सेंटर कहां पर लगता है। लेकिन अधिकतर 95% चांस रहते हैं कि आपका होम सेंटर ही हो, यानी कि आपकी आईटीआई ही में ही आपका ये प्रैक्टिकल वगैरह कराया जाता है। इस रीजन से आपको यहाँ पर सिर्फ उपस्थित रहना जरूरी होता है, अधिकतर आपको यहाँ पर नंबर वंबर की ज्यादा टेंशन नहीं रहती, वो मैं आपको बताऊंगा अभी, ठीक है। कितने नंबर का पेपर होता है सर? ये जो होता है पेपर ढाई सौ नंबर का।
ठीक है, ढाई सौ नंबर का होता है आपका टोटल ये पेपर। इसमें पासिंग कितने होते हैं? इसमें पास होने के लिए लगभग आपको डेढ़ सौ नंबर लाने होते हैं, ये आपको पास होने के लिए लाने पड़ते हैं, ये नंबर डेढ़ सौ नंबर आपको पास होने के लिए लाने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद जो अगला पॉइंट आता है वो आता है कि सर इसमें कितने सवाल पूछे जाते हैं। तो सुनो मेरी बात को, अब डिपेंड ये करता है, इसका मैं पे-, पेपर भी आपको करवाऊंगा। इलेक्ट्रिशियन की अगर मान लीजिए आपकी ट्रेड है तो उसमें दो क्वेश्चन पूछेगा फिर तीन सवाल पूछेगा, ठीक है, इस प्रकार सवाल पूछता है, दो या तीन या फिर चार क्वेश्चन इतने ही पूछता है वो, ठीक है। दूसरा जो फिटर का होता है, फिटर में आपको सिर्फ एक ही सवाल दे देता है, वो जॉब से रिलेटेड, ठीक है ना, फिटर में। तो अलग-अलग ट्रेड पर मैटर करता है। मैं इसके इस विषय में कि कैसे आपको प्रैक्टिकल की कॉपी लिखनी है, कितने सवाल आते हैं, ठीक है, और जो इनका प्रीवियर पेपर है इसके रिगार्डिंग मैं अगली वीडियो लेकर के आऊंगा, उसमें मैं बताऊंगा, ठीक है। तो इस चीज को आप थोड़ा सा होल्ड रखना कि इसमें कितने सवाल पूछे जाते हैं। मैं आपको, अ, फिटर का भी दिखा दूंगा, इलेक्ट्रिशियन का भी दिखा दूंगा पेपर, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। इलेक्ट्रिशियन में यहाँ पे तीन से चार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फिर फिटर में तो एक ही सवाल पूछा जाता है, ठीक है। लेकिन वो कैसे कैसे सवाल आते हैं वो मैं आपको बताऊंगा, अगली जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें बताऊंगा कि प्रैक्टिकल की कॉपी आपको कैसे लिखनी है और प्री-, प्रीवियर पेपर भी मैं आपको दिखा दूंगा, ठीक है। चलिए उसके बाद कितने दिन तक होते हैं प्रैक्टिकल, अभी मैंने बताया कि या तो दो दिन में आपकी प्रैक्टिकल परीक्षा होती है, फिर तीन दिन, अधिकतर तीन दिन, कम से कम दो दिन लगते ही लगते हैं। क्या प्रैक्टिकल परीक्षा में हेल्प मिलती है क्या? हेल्प का मतलब है जैसे कि मैंने बताया कि आपकी अधिकतर होम सेंटर ही आपकी मतलब आईटीआई ही में ही आपका आ, जो है सेंटर लगता है, तो क्या वहां पर आपको मदद मिलती है? तो देखो आ, मैं पूरा सौ परसेंट तो नहीं बोल सकता, है ना, क्योंकि यहां पर बोलना सही नहीं है इस प्रकार से। वो मिल भी जाती है, थोड़ी बहुत ही हेल्प आपको मिल जाती है, ऐसा नहीं कि हेल्प नहीं मिलती, लेकिन मिलती है, लेकिन इतनी नहीं, लेकिन आपको पढ़कर जाना पड़ेगा। पता लग रहा है आप हेल्प के चक्कर में वहां पर चले गए कि हाँ सर ने बोल दिया था कि वहां पर तो हेल्प मिलेगी, और आप पढ़कर कुछ ना जाओ और पता लग रहा है वहां कुछ हेल्प ही ना मिले, क्योंकि वहां पर सीसीटीवी, वहां पर वीडियो शूट होती है भाई प्रॉपर तरीके से आपकी, मतलब आपकी मोबाइल से जब आप लोग प्रैक्टिकल दोगे ना तो आप देखना आपकी मोबाइल से ना वीडियो बनाई जाएगी, है ना, और वो वीडियो आपकी आगे भेजी जाती है डिपार्टमेंट को, ठीक है। अब आप कहोगे सर क्या जो हमारी प्रैक्टिकल की जो कॉपी होगी, मान लीजिए आपने कहा कि सेंटर आपका क्या लगेगा, होम सेंटर होगा, है ना, तो क्या कॉपी भी हमारी आईटीआई वाले चेक करेंगे ना, वो करते ही आपके नोडल आईटीआई। कौन? आपकी नोडल आईटीआई। नोडल आईटीआई का मतलब होता है जो आपके जिले की सरकारी आईटीआई होती है, जिले की सरकारी जो आईटीआई होती है ना, वो आपकी क्या करती है डियर, ये कॉपी चेक वगैरह करती है आपकी, ठीक है। लेकिन अधिकतर जो कमांड रहती है, पकड़ रहती है, वो आपकी आईटीआई पर रहती है। कहने का मतलब है कि आपको बस वहां पर उपस्थित रहना है, आराम से पेपर देना है, और अधिकतर जो देखा गया है नंबर आपके ठीक-ठाक बन जाते हैं, क्योंकि यदि आपकी आईटीआई में अच्छा सी, आ, मतलब आपकी पहचान है, आपकी आईटीआई में आप डेली जाते हो, या फिर आपकी अच्छी पहचान है, आपने टाइम पर फीस जमा करी है, ठीक है, तो वो टीचर क्या करते हैं, आपको ठीक-ठाक नंबर दिलवा देते हैं प्रैक्टिकल में। बहुत से आईटीआई में देखा गया है कि दो सौ पचास में से दो सौ पैंतालीस नंबर मिलते हैं, दो सौ चालीस नंबर भी मिल जाते हैं, इस प्रकार से नंबर मिलते हैं।
प्रैक्टिकल में वही बच्चा फेल होता है जो उपस्थित नहीं होता। तो इस रीजन से यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट चीज रहती है प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन में, जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है वो है अटेंडेंस का, ठीक है। तो आपको जाना है सौ परसेंट, चाहे आपसे कुछ आओ या ना आओ। प्रैक्टिकल में ऐसा होता है, थोड़ी बहुत ही वहां पर हेल्प आपको मिल जाती है, मैं पहले ही बता रहा हूँ, हेल्प आपको मिल जाएगी वहां पर, ठीक है। तो आपको जाना होता है, मेन आपकी अटेंडेंस होती है। आपने देखा होगा बहुत से छात्र प्रैक्टिकल में फेल हो जाते हैं। वो क्यों होते हैं फेल? वो इस रीजन से फेल होते हैं क्योंकि वो जाते नहीं है practical exam देने, इस रीजन से वो फेल होते हैं। वरना जो प्रैक्टिकल में एग्जामिनेशन में उपस्थित है वो गया है practical exam देने तो पास ही हो जाएगा, जाहिर सी बात है। और नंबर भी अगर आपका आचरण सही है आपकी आईटीआई में तो नंबर भी आपके ठीक ठाक आपको मिल जाते हैं, ठीक है। तो ये प्रोसेस होता है डियर, आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। कॉपी का मैंने बता दिया, अटेंडेंस का मैंने बता दिया, और जो बाकी चीजें रही आपके वो मैंने आपको बताया कि जो आपको कैसे ये जो कॉपी आप लिखोगे, जो यहाँ पर स्क्रीन पर आपको दिख रहा होगा, आ, देखो जो भी आपको खुद से बनानी है वो आपको चाहे आपकी आईटीआई वाले मदद करें, है ना, या फिर आप खुद बनाओ, वो तो आगे अगला प्रोसेस है, वो तो आपको आईटीआई वाले करवा देते हैं, उसकी टेंशन ना लेना, ठीक है। और ये भी आपको खुद करना पड़ेगा भाई कि आपका वो कौन सा सवाल आपसे पूछ ले, तो थोड़ा बहुत तो आपको पता चाहिए, इसलिए बोल रहा हूँ कि पढ़ के जाना जरूरी है थोड़ा बहुत, ठीक है, पढ़ना जरूरी है, ठीक है। उसके बाद ये जो कॉपी है ये कैसे आपको लिखनी है और कैसे कैसे सवाल पूछे जाते हैं ये मैं आपको बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि पंद्रह नंबर आपको इस कॉपी के ही मिलते हैं, ठीक है, पंद्रह नंबर इस कॉपी के मिलते हैं और लगभग लगभग जो आपको मिलते हैं दस नंबर आपको इस वाइवा के मिलते हैं, और जो बाकी के जो बचे दो सौ पच्चीस नंबर, वो दो सौ पच्चीस नंबर मिलते हैं आपको इस जॉब के। तो इसका मतलब जॉब ज्यादा इंपॉर्टेंट है बनाना, ठीक है। तो वो चीज होती है, इस प्रकार से आपको चीजें ध्यान रखनी है डियर, ठीक है। I hope आप लोग समझ चुके होंगे। तो अगली वीडियो के लिए तैयार रहना, अगली वीडियो में बताऊंगा कि कैसे आपको ये कॉपी लिखनी है, तो भाई पढ़ लेना। चलो ये तो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन है, इसमें तो आपको मिल जाएगा थोड़ा बहुत हेल्प वगैरह मिल जाता है, लेकिन जो सीबीटी एग्जाम होता है जो वो होता है खतरनाक, ठीक है। सबसे जो खतरनाक चीज होती है ना आईटीआई वो सीबीटी एग्जाम ही होता है। तो उसको भाई साहब उसको इग्नोर मत करना। जो आपका सीबीटी एग्जाम होगा ऑनलाइन एग्जामिनेशन, उसका सेंटर भी बाहर होता है, उसमें कैमरों की देख रेख में सब चीजें होती हैं, चीटिंग वीटिंग नहीं हो सकती उसमें, तो ध्यान रखना, सीबीटी एग्जाम पर फोकस जरूर रखना, ठीक है। प्रैक्टिकल में आपको उपस्थित होना जरूरी है, तो चले जाना practical exam देने, अगर नहीं देने जाओगे तो भाई साहब गड़बड़ हो जाएगा, इसमें भी ध्यान रखना। तो प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन देना भी आपको, मतलब अगर आपको परसेंटेज बनानी है अपनी आईटीआई में, बोलते हैं ना कि भाई साहब कि सर मेरे को अस्सी परसेंट लाने, नब्बे परसेंट, तो वो यहीं से बनती है, आपके प्रैक्टिकल और आपके फॉर्मेटिव असाइनमेंट से। यही दो चीजें होते हैं जो आपकी परसेंटेज को बढ़ाते हैं। सीबीटी एग्जाम क्या करता है आपको, मेन ये चीज सीबीटी एग्जामिनेशन आपको पास करना होता है, ठीक है। मेन तो चीज ये होती है सीबीटी एग्जामिनेशन में, ठीक है ना। ये थोड़ा सा हार्ड है लेकिन इसमें आप, आप पास करना है, लेकिन परसेंटेज जो आपको बनानी पड़ती है, जो परसेंटेज आपकी बनाता है वो या तो practical exam बनाएंगे वो या बनाएंगे आपके फॉर्मेटिव असाइनमेंट। फॉर्मेटिव असाइनमेंट के नंबर पूरे के पूरे आपकी आईटीआई के हाथ में होते हैं, वो आपको अच्छे नंबर दे ही देते हैं, उसकी टेंशन ना लो। तो ठीक है, प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन का मैंने बता दिया कैसे कैसे आपका प्रैक्टिकल होगा।
बाकी जो अगली वीडियो आएगी उसमें मैं अगले डिटेल से बताऊंगा। यदि प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन को कोई भी आपका सवाल बनता है तो मेरे को लास्ट में कमेंट करना, मैं अगली वीडियो में आपका वो डाउट भी क्लियर कर दूंगा। तो इसी के साथ और तैयारी के लिए जो मैंने बताया जो सबसे खतरनाक चीज होती है वो होती है सीबीटी एग्जाम, और इसकी ही तैयारी हम करवाते हैं। अगर आपको तैयारी करनी है सीबीटी एग्जामिनेशन की तो प्रॉपर यूट्यूब पर क्लासेस चल रही हैं अभी, ठीक है, तो देख लो, ठीक है, नहीं तो भैया अगर बैक लग गई ना तो दिक्कत हो जाएगी खड़ी। तो प्रॉपर मैं आपकी तैयारी करवा रहा हूं, ठीक है, चैनल पर प्रॉपर क्लासेस चल रही है, लाइव क्लासेस चलती हैं, तो उनको देखो, अपनी सीबीटी एग्जामिनेशन की तैयारी मस्त कर लो बस, ठीक है, क्योंकि ये थोड़ा सा दिक्कत पैदा कर सकता है आपके, है ना, जो रुकावट आती है ना आईटीआई में, सबसे बड़ी चीज यही है सीबीटी एग्जामिनेशन। चलो फिर तो मिलता हूं अगली वीडियो में, आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।